तो ये तीन कोर्सेज हैं। डिप्लोमा इन नॉटिकल साइंस, एक चीज बता दूं, बार बार लोग बोलते हैं डिप्लोमा है डिप्लोमा इसलिए ज्वाइन नहीं करेंगे। ये जो डिप्लोमा है, जैसे ही आप कोर्स एक साल का करके निकलेंगे उसके बाद आप अठारह महीने की सेलिंग करते हैं, आप जाते हैं सेकंड मेट्स के एग्जाम के लिए क्वालिफाई करते हैं, आपका ये diploma in nautical science BSc की डिग्री बन जाता है। तो कल को अगर आप छोड़ना चाहते हैं सेलिंग छोड़ के आप यूपीएससी एग्जाम देना चाहते हैं, आप एमबीए करना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं। सो सिर्फ ये सोच के अरे ये डिप्लोमा है ये बीएससी है तो हम ये नहीं करेंगे, छोटा है बड़ा है, नहीं। जानना चाहते हैं डीएनएस और बीएससी में क्या फर्क है तो Merchant Navy decoded पे इसके रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियोस बने हैं, सारे देखिए। imucet रिगार्डिंग जो वीडियोस बने हैं देखिए, आपको सिर्फ जानकारी मिलेगी। तो ये है एक साल का कोर्स जहां पर आपको चाहिए SPONSORSHIP, पहले नौकरी बाद में कोर्स। अलग अलग शिपिंग कंपनीज हैं, Synergy, Tom, Anglo, Great Eastern, SCI, Samudra Institute of Maritime Studies, सब अपने अपने एग्जाम कंडक्ट करती हैं। पहले बच्चा सिलेक्ट होगा और फिर वो कॉलेज में जाएगा, एक साल का कोर्स करेगा और फिर वही SPONSORSHIP उसे जहाज पे चढ़ाएगी। SPONSORSHIP इज अ कंफर्मेशन कि भैया तुम्हारी नौकरी लग गई है। ये होता है डीएनएस के केस में। ये एक साल का कोर्स है, फीस भी कम होती है और नौकरी पहले मिलती है। ये होता है डेक साइड के लिए अगर आपको कप्तान बनना आगे चल के। फिर आती है बीएससी नॉटिकल साइंस की डिग्री। ये तीन साल का कोर्स है, डिग्री मिलती है। टीएस चाणक्य, तोलानी मैरीटाइम इंस्टीट्यूट, ये एक दो कॉलेजेस हैं। बाकी अगर आपको और डिटेल में वीडियो देखना है तो हमारे बाकी वीडियोस देखिए, आपको सारी जानकारी मिलेगी। इस तीन साल का कोर्स करने के बाद आपको बारह महीने से डेकोरेट करना है और उसके बाद आप सेकंड मेट्स का एग्जाम देके आप सेकंड मेट बनते हो। इसके और इसके पैरामीटर में ज़्यादा फर्क नहीं है, इसमें कम टाइम में आप आगे बढ़ सकते हो, नौकरी गारंटी है। यहाँ पर आपको प्लेसमेंट चाहिए, तो जब तीन साल का आप कोर्स कर रहे हो उसके बीच में कंपनीज आएंगी, आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी और वो अनसर्टेनिटी रहेगी कि नौकरी मिलेगी नहीं मिलेगी। इसलिए सही कॉलेज ज्वाइन करना जरूरी है और वो कौन से कॉलेज ज्वाइन करने हैं वो बाद में आपको पता चलेगा। इसलिए सारे वीडियोस Merchant Navy decoded के ज़रूर देखिएगा। बीटेक मरीन इंजीनियरिंग चार साल का कोर्स है, जहाज पे इंजीनियर्स भी होते हैं, यहाँ से आप इंजीनियर करके निकले बन के निकलेंगे। बहुत सारे कॉलेज हिंदुस्तान में, लेकिन मैं सिर्फ तीन या चार कॉलेज को रिकमेंड करता हूँ। I M U Kolkata BTech marine engineering के लिए I recommend Tolani Maritime Institute for BTech marine engineering. I recommend I M I Noida with M S C sponsorship for BTech marine engineering. I recommend Amity University with Maersk sponsorship for BTech marine engineering. ठीक है।